हाय फ्रेंड्स, मैं akanksha sharma G.k with आकांक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, mahila paryavekshak tyari में आज हम ए सीरीज़ का पैंतीसवां भाग करने वाले हैं। इसमें हम बाल विकास के टॉप टॉप 51 MCQ करने वाले हैं। देखो, बाल विकास के मैं करीब आपको 751 प्रश्न दूंगी, आपको उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। बाल विकास में आपको वही का बाल विकास वर्ग 3 वर्ग 2 वाला बिल्कुल मत पढ़िए। बहुत सारी जगह से आप तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन आप ये आपने थोड़ा सा स्मार्टली स्टडी कीजिए कि बाल विकास आपको वो वाला नहीं पढ़ना है जो कि वर्ग 2 और वर्ग 3 में आता है, है ना। तो आपको थोड़ा सा नहीं पता चला है कि बंडूरा के सिद्धांत के पीछे पड़े, बंडूरा के ही क्वेश्चन लगाने पड़े, थॉर्नडाइक का ही पढ़ने पड़े, ऐसा नहीं करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके जैसे कि ये 51 खत्म होंगे तो हम अगर हमारा नेक्स्ट वीडियो बाल विकास का आएगा तो हम 51 के बाद करेंगे। ऐसे टोटल 751 प्रश्न मैं इसके आपको करवाऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये MCQ पार्ट 1 है बाल विकास का और हमारी ए सीरीज़ का ये 35वां भाग है। हमारी ए सीरीज़ जो पूरी है, पूरी की पूरी बहुत शानदार है। इसमें सारे टॉपिक मैं करवा रही हूँ MCQ में, थ्योरी में, और इसमें ही कुपोषण वाला टॉपिक भी बहुत अच्छे से करवा दिया। 2 अधिनियम भी मैंने इसमें करवा दिए हैं। और कल ICMR report लेके आऊँगी, उसका ICMR report को मैं अलग-अलग पार्ट में करवाऊँगी ताकि आपको बहुत आराम आराम से सारे पार्ट ICMR के समझ में आ जाए। ऐसे ही मैंने बहुत सारे टॉपिक वाइज जैसे कि प्रसव अवस्था है, गर्भ अवस्था है, बहुत ईजी लैंग्वेज में समझा दी है। आप ए सीरीज़ में जाके पूरा देख सकते हैं। एक 11,001 प्रश्नों का प्रश्न बैंक भी हमारे चैनल पे चल रहा है, उसके भी 7-8 भाग हो चुके हैं, वो भी देख लीजिएगा। एक योजनाओं वाला चैप्टर चल रहा है, वो नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिएगा। अगला पहला क्वेश्चन है, साइजॉइड वर्ग में किस प्रकार के बालक आते हैं? जो मोटे हों, स्वस्थ हों, लंबे शरीर वाले हों, प्रतिभाशाली प्रखर बुद्धि वाले हों, दुबले पतले हों या प्रतिभाशाली, प्रतिभाशाली हों। तो ये जो साइजॉइड वर्ग होता है उसमें प्रतिभाशाली बालक आ जाते हैं। ऐसे बालक जो बहुत आसानी से, बहुत जल्दी से चीज़ों को कैच कर लेते हैं, बहुत जल्दी से किसी चीज़ को समझ समझ लेते हैं, मल्टी टैलेंटेड होते हैं, वो ऐसे वर्ग जो होता है वो साइजॉइड वर्ग में आता है। तो याद रखिएगा, साइजॉइड वर्ग में कौन से बालक आते हैं? प्रतिभाशाली बालक जो होते हैं वो साइजॉइड वर्ग में आते हैं। अगला है क्लार्क और बीर्च ने नर चिंपाजी के, देखो क्लार्क और बीर्च ने एक प्रयोग किया था। उसने क्या किया था, नर चिंपाजी के शरीर में स्त्री हार्मोन को प्रवेश कराया था। क्या फर्क दिखता है ये प्रयोग करने के? तो ये पूछा जाता है कि किसने नर चिंपाजी के शरीर में स्त्री हार्मोन प्रवेश कराया। ये कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है क्लार्क और बीर्च ने क्या प्रवेश कराया नर चिंपाजी के शरीर में। तो आपको याद रखना है कि स्त्री हार्मोन प्रवेश कराए थे। क्या कराए थे? स्त्री हार्मोन प्रवेश कराए थे क्लार्क और बीर्च ने। क्या कराए थे? स्त्री हार्मोन प्रवेश कराए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से क्या बच्चों के सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है? देखो, खेल बिल्कुल सहायक है, इससे बच्चा सृजन कर सकता है। भाषण देना, इससे बच्चे के भाषण कौशल सुधर सकता है। कहानी लेखन से लेखन सुधर सकता है। लास्ट में क्या आएगा? निर्माण संबंधी क्रियाएं। जो निर्माण संबंधी क्रियाएं हैं ये सृजनात्मकता के विकास में सहायक नहीं है, बाकी जो तीनों हैं वो सृजनात्मकता के विकास में सहायक है। सृजनात्मकता भी आपका एक सिलेबस का टॉपिक है। अगला क्वेश्चन है, बिग और हंट के अनुसार किसकी विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्याप्त करने वाला एक शब्द है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। मतलब बिग और हंट ने किसको परिभाषित किया है परिवर्तन के रूप में, जिसमें उन्होंने बताया है कि ये जो परिवर्तन है वो शारीरिक भी होगा, सामाजिक भी होगा और मनोवैज्ञानिक भी होगा। तो ये तीनों जो परिवर्तन होते हैं वो किशोरावस्था में होते हैं। किशोरावस्था 11 से 18 वर्ष, कभी कहीं पे अलग अलग लोगों ने अलग अलग किशोरावस्था बताई, लेकिन 11 से 18 वर्ष जो किशोरावस्था होती है उसमें क्या होता है, इसमें बिग और हंट ने बताया कि इसमें जो परिवर्तन होते हैं वो शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होते हैं। किशोरावस्था की विशेषताओं को ही अच्छे से व्यक्त करने के लिए बिग और हंट ने परिवर्तन नाम दिया है। तो आपको याद रखना है, परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है किस अवस्था में? किशोरावस्था में। अगला है, एक अध्यापक की दृष्टि से कौन सा कथन सबसे सही होगा? प्रत्येक बच्चा सीख सकता है, कुछ बच्चे सीख सकते हैं, अधिकतर बच्चे सीख तक सीख सकते हैं, बहुत कम बच्चे सीख सकते हैं। एक अध्यापक की दृष्टि से सबसे अच्छा कथन है कि प्रत्येक बच्चा सीख सकता है। अगला क्वेश्चन है, सीखने की प्रोजेक्ट विधि जो है वो किस अवस्था के लिए उपयोगी है? बाल्यावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, किशोरावस्था या उपरोक्त सभी। तो ये सभी के लिए, वो बाल्यावस्था के लिए भी और पूर्व बाल्यावस्था के लिए भी और मतलब और किशोरावस्था सभी के लिए ये आ, सही है। तो याद रखना है ये सीखने की प्रोजेक्ट विधि सभी अवस्थाओं के लिए ये उपयोग। इसमें क्या होता है, छात्रों को वास्तविक दुनिया से, वास्तविक दुनिया को समस्या को हल करने के लिए कुछ काम दिया जाता है प्रोजेक्ट विधि में। तो ये याद रखना, अधिगम की ये विधि है। और आपसे पूछें ये किसने दी थी, तो जॉन डीवी ने दी थी। प्रोजेक्ट विधि को किसने दिया था? प्रोजेक्ट विधि जो दी थी जॉन डीवी ने दी थी। ये भी पूछा जाता है प्रोजेक्ट शिक्षण विधि किससे संबंधित है, किसने इसको दिया था, तो जॉन डीवी ने दिया था। इसमें बाहरी दुनिया वाली समस्याओं को हल कराया जाता है और इसको बाद में किलपैट्रिक ने लोकप्रिय बनाया। पहले इसको डीवी ने दिया था और बाद में इसको किलपैट्रिक ने लोकप्रिय बनाया था। ये याद रखना, सभी अवस्था के लिए है, डीवी ने दिया था और इसको किसने लोकप्रिय बनाया, किलपैट्रिक ने, किलपैट्रिक ने इसको लोकप्रिय बनाया। ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा एक किंडरगार्टन पद्धति थी, एक बालवाड़ी वाला आया था जिसको फोवेल ने दिया था, जो किंडरगार्टन पद्धति का ही एक रूप है, इसको फोवेल ने दिया था, जो किंडरगार्टन पद्धति है। प्रोजेक्ट विधि किसने दी थी, डेवी ने दी थी और इसको लोकप्रिय किसने बनाया था, किलपैट्रिक ने बनाया था।
अगला है, विद्यालय में जो समावेशन होता है वो किस पर केंद्रित होता है? विद्यालय में जो समावेशन किया जाता है वो किसके लिए होता है? तो ये विशिष्ट श्रेणी के बच्चों के लिए होता है, जिससे वो अति से अति सूक्ष्म प्रावधानों का निर्माण कर सके। समावेशन मतलब होता है सभी चीज़ों को समावेश कर सके, सभी जितनी भी चीज़ें हैं, आ, आ, कुछ निर्माण वाले कारक हैं, कुछ सृजनात्मकता वाले कारक हैं, उन पे भी ध्यान केंद्रित हो सके। तो इसलिए किस विशिष्ट श्रेणी के जो बच्चे होते हैं, मतलब जैसे कि आ, कोई बच्चा जैसे कि कोई बच्चा विकलांग है, अब समावेशन उनके लिए भी होता है, क्यों? जिससे कि वो खुद को ऐसा ना फील करें कि हम विकलांग हैं, खुद को ये फील ना करें अपाहिज हैं। तो समावेशन है ना इसलिए ही किया जाता है ताकि उन लोगों, सभी लोगों के साथ समावेशी शिक्षा मिल सके, सभी लोगों के साथ एक साथ शिक्षा उनको मिल सके। तो विशिष्ट श्रेणी वाले बच्चों के लिए सूक्ष्म अति सूक्ष्म प्रावधानों के निर्माण पर विद्यालय का समावेशन केंद्रित होता है। अगला है, किस अवस्था को मिथ्या मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है? कौन सी ऐसी अवस्था है जिसको मिथ्या पक्वता कहते हैं? तो बाल्यावस्था एक ऐसी समय समय अवस्था है जिसको मिथ्या पक्वता का समय कहा जाता है। कौन सी अवस्था को कहा जाता है मिथ्या पक्वता का समय? बाल्यावस्था, क्योंकि बाल्यावस्था एक ऐसी जिसमें बच्चा जो है वो गलत को भी सही मानने लगता है, इसलिए बाल्यावस्था को मिथ्या पक्वता का समय कहा जाता है। अगला है, मानव विकास कुछ विशेष सिद्धांतों पर आधारित होता है। निम्न में से ऐसा कौन सा सिद्धांत है जो इनका नहीं है? मानव विकास का निरंतरता तो है, अनुक्रमिकता भी है, सामान्य से विशिष्ट उसका निर्माण होता है तो ये भी है। प्रतिवर्ती क्रियाएं, विलोम, प्रतिवर्ती क्रियाएं, मानव का विकास प्रतिवर्ती नहीं होता है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। बाकी मानव का विकास लगातार होता है, उसमें अनुक्रमिकता पाई जाती है, सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, ये तीनों सही हो जाएंगे, प्रतिवर्ती गलत हो जाएगा। अगला है अधिनिय अधिगम निर्योग्यता, जिसको हम लर्निंग डिसेबिलिटी कहते हैं, किसका लक्षण है? भागने की प्रवृत्ति होना, अशांत ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, आवधान संबंधी विकार या अभिप्रेरणा का विकार। आवधान संबंधी बाधा, किसी भी चीज़ में रुकावट होना, आ, किसी भी चीज़ में मतलब आ, समझ नहीं पाना, जैसे कि भाषा में आ, भाषा को नहीं समझ पाना, टीचर जो बता रहा है उसको नहीं समझ पाना, <coughs> तो वो ये आवधान संबंधी विकार होता है, वो लर्निंग डिसेबिलिटी या अधिगम निर्योग्यता कहलाता है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला है, दूसरे वर्ष के अंत तक शिशु का भंडार कितना हो जाता है? दूसरे वर्ष के अंत तक लगभग सौ शब्द बोलने लगता है, मतलब साठ से सौ शब्द के बीच बच्चा जो है वो बोलने लगता है दूसरे वर्ष के अंत तक।
अगला है मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति का, सबसे पहले ये ध्यान रखो कि मैकडूगल ने संवेगों का वर्णन किया है, लगभग चौदह संवेगों का इन्होंने वर्णन किया है। इसमें बताया उन्होंने मूल प्रवृत्ति जो जिज्ञासा है उसका संबंध किस संवेग से है, तो जिज्ञासा का जो संबंध है वो आश्चर्य से है। मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध किस संवेग से है, तो इसका संबंध आश्चर्य से है। याद रखना, मूल प्रवृत्ति जिज्ञासा का संबंध किससे है, आश्चर्य से। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़, हम इंस्टाग्राम पर भी निःशुल्क तैयारी करा रहे हैं, करंट डाटा वहाँ पे भेज रहे हैं, करंट रिपोर्ट, आंगनवाड़ी की करंट रिपोर्ट है, आंगनवाड़ियों कार्यकर्ताओं को जो पोस्टर्स मिलते हैं वो भी हम वहाँ पे डाल रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम फॉलो कर लीजिएगा। आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इसकी इसकी लिंक मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी डाल दूँगी, तो वहाँ से भी आप इसको फॉलो कर सकते हैं। इसको फॉलो कर लीजिएगा, आकांक्षा उन्नीस सौ सत्तावन, nineteen fifty seven, A K A N K S H A, वहाँ जाके आपको मेरा पिक मिल जाएगा, वहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे आपको एग्ज़ाम तक बहुत सारी जानकारी, बहुत सारा करंट डाटा और पिक्चर फॉर्म में मिलेगा, तो आपको ढूंढने में परेशानी नहीं पड़ेगी। इसलिए हमने इंस्टाग्राम पर ये क्लासेस स्टार्ट की हैं। तो जिन्होंने नहीं किया मुझे फॉलो अभी तक कर लीजिएगा। साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे WhatsApp, Telegram, Facebook, Twitter, Insta का भी लिंक मिलेगा, ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरा व्हाट्सअप नंबर है six two six zero one nine zero nine double four. अगर आप हमारे नोट्स लेना चाहते हैं, हमारा ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, टेस्ट सीरीज डेली टेस्ट देना चाहते हैं, डेली टॉपिक, ऑनलाइन टॉपिक पढ़कर उसका टेस्ट देना चाहते हैं, तो ये सारा कुछ आपको मुझे व्हाट्सअप करके ही मिलेगा, तो आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा। कक्षा अध्यापक में राहुल को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं द्वारा तैयार किया हुआ मधुर संगीत को जाते हुए देखा, गुनगुनाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने क्या विचार किया कि राघव में कौन सी बुद्धि उच्च स्तरीय है, तो क्या जब वो संगीत गा संगीत को गाते हुए देखा कीबोर्ड पर स्वयं का तैयार किया हुआ, तो वो मधुर संगीत गाते हुए देखा, तो टीचर को पता चला कि उसमें कौन सी बुद्धि उच्च स्तरीय होगी, उसमें संगीत में बुद्धि उच्च स्तरीय होगी। अगला है, कक्षा में शिक्षार्थियों से कहा गया कि वे अपने समाज के लिए क्या-क्या कर सकते हैं, इसे दर्शाने के लिए वे अलग-अलग प्रकार की शिल्प कृतियाँ बनाई है। किस प्रकार की गतिविधि है, किसी विभाग, किसी पर्टिकुलर एक पार्ट को बनाने के लिए कह रहे हैं, है ना, जो उन्होंने उन्होंने अपने लिए सोचा, एक पर्टिकुलर अपने दिमाग में किस बारे में सोचा है, तो ऐसा कोई आकलन होता है तो उसको पोर्टफोलियो आकलन कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पोर्टफोलियो आकलन कहते हैं। शिक्षक कोई आ, समाज में पूछता है कि आप समाज के लिए क्या कर सकते हो, तो किसी हिस्से के बारे में पूछ रहे हैं, तब इस प्रकार का जो होता है उसको पोर्टफोलियो आकलन बोलते हैं।
अगला है, एक बालक अपने पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है। एक बालक है, अपनी पड़ोसी के घर गया, उसकी माँ भी वहीं गई, खेलता खेलता सो जाता है। उसकी माँ के द्वारा उसके पड़ोसी के यहाँ बिस्तर पर सुलाते ही वह रोना प्रारंभ कर देता है। आपके अनुसार बालक की आयु कितनी होगी? तो लगभग दस महीने की होगी। दस महीने का बच्चा माँ की गोद में ही सोता है। अगर उसको सो जा, गोदी से उठा के नीचे सुला दिया जाए तो वो क्या करने लगता है? रोने लगता है। तो इसकी उम्र कितनी हो जाएगी? दस माह हो जाएगी। ऐसे क्वेश्चन आंगनबाड़ी में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। वो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा था? B N Jha, Davis, Skinner या वुडवर्थ? तो ये कहा था स्किनर ने। किसने कहा? स्किनर ने कहा है कि मनोविज्ञान शिक्षा का एक आधारभूत विज्ञान है। अगला है, कौन सा बाल विकास का एक सिद्धांत नहीं है? पहला है, सभी विकास एक क्रम का पालन करते हैं, ये तो है। विकास के सभी क्षेत्र महत्वपूर्ण है, ये भी है। सभी विकास परिपक्वन तथा अनुभव की अंतःक्रिया का परिणाम होते हैं, ये भी सही है। सभी विकास तथा अधिगम एक समान गति से बढ़ते हैं। सभी विकास और अधिगम समान गति से नहीं बढ़ते। जरूरी थोड़ी ना है कि विकास हो रहा है तो व्यक्ति की सीखने की दर भी बढ़े। बुढ़ापा आते आते तक सीखने की दर बिल्कुल कम हो जाती है। बाल्यावस्था और किशोरावस्था में सीखने की <coughs> दर अलग अलग होती है। <coughs> अधिगम मतलब होता है सीखना, तो ये वाला रॉन्ग हो जाएगा कि विकास और अधिगम एक समान गति से आगे बढ़ते हैं, बाकी के सारी जो होंगे वो सही हो जाएंगे। अगला है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का क्या तात्पर्य है? तो व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य है शैक्षिक एवं सहशैक्षिक। शैक्षिक जो चीज़ें हो रही हों वो शिक्षा के साथ साथ दूसरी जो चीज़ें हो रही, दूसरे जो भी बच्चा सीख रहा हो, जैसे कि चित्र बनाना सीख रहा है, मतलब ड्राइंग सीख रहा है, पेंटिंग सीख रहा है, संगीत सीख रहा है, तो शिक्षा के साथ साथ जो और भी चीज़ें बच्चा सीख रहा है उसको बोलते हैं सह शैक्षिक क्षेत्र। तो उसका उन सब का जो मूल्यांकन होता है वो सतत और व्यापक मूल्यांकन में आता है। अगला है, बहुशिक्षण शास्त्रीय तकनीकें, वर्गीकृत अधिगम सामग्री, बहु आकलन तकनीकें तथा परिवर्तनीय जटिलता एवं सामग्री का स्वरूप इनमें से किससे संबंधित होता है? पारस्परिक शिक्षण से बिल्कुल नहीं होता, इसमें तो आपस में शिक्षण शिक्षा का ही लेन देन करते हैं। सार्वभौमिक अधिगम प्रारूप भी नहीं होता है, उपचारात्मक शिक्षण भी नहीं। उपचारात्मक शिक्षण में तो ये होता है कोई बच्चा सीख नहीं पा रहा है तो उसको सीखने के नए नए तरीके देना, इसका होता है विभेदित अनुदेशन। क्या होगा? बहुशिक्षण शास्त्रीय तकनीकी, वर्गीकृत अधिगम सामग्री, बहु आकलन तकनीकी और परिवर्तनीय जटिलता सामग्री का स्वरूप किससे जुड़ा होगा? विभेदित अनुदेशन से जुड़ा होगा। किससे जुड़ा होगा? विभेदित अनुदेशन से जुड़ा होगा।
फ्रेंड्स देखिए, ये हमारा पूरा ऑनलाइन तैयारी वाला पूरी डिटेल है, मैं आपको बता देती हूँ। देखो हमारे जो नोट्स हैं वो सेवन बुकलेट आपको हमारे नोट्स में मिलती है। सेवन बुकलेट्स में आपको एक बुकलेट मिलती है तीन हज़ार प्लस एम सी क्यू की, एक मिलती है एक हज़ार वन लाइनर की और पाँच थ्योरी बुकलेट मिलती हैं। ये बुक बुक का बुक प्लस ऑनलाइन ग्रुप मिलता है, साथ में उस ऑनलाइन ग्रुप में आपको डेली एक पीडीएफ मिलती है तैयार करने के लिए, जिसमें सारे टॉपिक हम कवर करवा रहे हैं। हम ऑनलाइन भी, क्योंकि कोई लोग बुक नहीं लेना चाहते हैं, केवल ऑनलाइन जुड़ना चाहते हैं, तो हम ऑनलाइन भी पूरी तैयारी करवा रहे हैं। डेली टॉपिक दिया जाता है और डेली उसका टेस्ट लिया जाता है। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हमारा व्हाट्सएप ग्रुप एक्टिवेट रहता है। ये उनको मिलता है जिन्होंने हमारे नोट्स लिए हैं या हमारा ऑनलाइन सब्सक्रिप्शन लिया है। हर वक्त हम अपनी ग्रुप में तैयारी कराते हैं। हमारे स्टूडेंट जो हमारे से विश्वास करके हम पे जुड़े हैं, हम उन्हें हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए तत्पर हैं। हम और हमारी टीम हर वक्त उनको इस तरह से टॉपिक तैयार करके देते हैं कि वो टॉपिक उनका तैयार ही हो जाए, चाहे अधिनियम हो, चाहे कोई परिभाषा, कोई कठिन टॉपिक है तो हम उसको ट्रिक द्वारा याद करवाते हैं। तो हर कुछ हम करवा रहे हैं इजी लैंग्वेज में। तो इसमें क्या होता है, अगर ऑनलाइन जो ग्रुप है पहले वो बता देती हूँ। ऑनलाइन ग्रुप में हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन तैयारी ग्रुप है, सारे टॉपिक ऑनलाइन कवर हैं, कठिन टॉपिक अधिनियम धारा ट्रिक द्वारा कवर हैं, डेली टॉपिक वाइज टेस्ट है, डेली पीडीएफ है, सारी परिभाषाएं हम ट्रिक द्वारा याद कराते हैं। आईसीएमआर की रिपोर्ट है 2020 की, 2024 की, वो हम याद करवा रहे हैं। ग्यारह हज़ार प्रश्नों का प्रश्न बैंक फ्री दिया जा रहा है। यूट्यूब की सारी पीडीएफ हम यहीं पर देते हैं। परीक्षा तक लगभग चालीस हज़ार प्रश्न यहाँ तैयार करवाए जाएंगे। अगर आप घर पर नोट्स मंगाते हैं तो ये सारा पैकेज आपको फ्री मिलता है, लेकिन अगर आप नोट्स नहीं मंगाना चाहते हैं तो आप हमारे ऑनलाइन ग्रुप से जुड़कर भी तैयारी कर सकते हैं। गणित के प्रश्नों को भी ट्रिक द्वारा कवर कराया जाए। ये पूरी सेवन बुकलेट है, आप देख सकते हैं, ये सेवन बुकलेट आपको दी जाती हैं। नोट्स ऑर्डर करना है या आपको हमारे ऑनलाइन ग्रुप से जुड़ना है तो ये six two six zero one nine zero nine double four इस पर आपको मुझे व्हाट्सअप करना है। आप फ़ोन भी कर सकते हैं चार बजे के बाद, आ, शाम को चार बजे के बाद आप मुझे इसमें नंबर पे फ़ोन भी कर सकते हैं। बाकी आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सअप पर भी आपको जवाब मिल जाएगा। आपको अगर बुक्स मंगवानी है तो आपको पेमेंट होगा चौदह सौ निन्यानवे, लेकिन अगर आपको ओनली हमारे ग्रुप से जुड़ना है, डेली पीडीएफ लेना है, डेली टेस्ट देना है, तो उसके लिए आपको सात सौ निन्यानवे का चार्ज करना है। तो कोई भी पैकेज जो आपके, अगर आपके पास कोई बुक्स हो तो आप हमारा ऑनलाइन ले सकते हैं। अगर आप बुक्स भी लेना चाहते हैं, बुक में बहुत ईजी लैंग्वेज में डाटा दिया हुआ है, तो आप साथ में हमारी बुक्स भी मंगवा सकते हैं। बुक्स के साथ आपको ये ग्रुप जो है ऑनलाइन वाला जो ग्रुप है वो फ्री मिलता है। अगला क्वेश्चन है, किशोरों की जटिल अवस्था के कारण क्वेश्चन है, किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का विषय कैसा होना चाहिए? शारीरिक, मानसिक, शरीर तथा मन संबंधी। तो इसका उत्तर हो जाएगा किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का विषय शरीर तथा मन संबंधी होना चाहिए। अगला है, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या है? बच्चों में नैतिकता की अगर स्थापना करना है तो शिक्षक का आदर्श रूप से व्यवहार करना चाहिए। मतलब अगर जैसा शिक्षक शिक्षक अच्छे से व्यवहार करेगा तो बच्चा बच्चा क्या होता है ना, बचपन से ही अपने शिक्षक को ही उसका अपना आइडल मानने लगता है। अगर शिक्षक अच्छे से व्यवहार करेगा तो बच्चा भी, उसमें भी नैतिकता की स्थापना होगी, वो भी अच्छे से व्यवहार करेगा। तो बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग है शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना। अगला है, एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ क्या होता है? साधन संपन्न का मतलब क्या होता है? पर्याप्त उनके पास धन संपदा होना चाहिए, तो बिल्कुल गलत है। ऐसा थोड़ी ना है कि गरीब टीचर पढ़ा ही नहीं सकता है, है ना, तो ये जरूरी नहीं है। उनका अधिकारियों को उच्च स्तर से संपर्क होना चाहिए, बिल्कुल गलत है। ऐसा नहीं है कि एक शिक्षक का अधिकारियों से संपर्क नहीं होगा तो वो पढ़ा नहीं पाएगी। उन्हें अपने विद्यार्थियों विद्यार्थियों की सहल को, विद्यार्थी की समस्या को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, बिल्कुल सही होगा। विद्यार्थियों के बीच उनकी प्रसिद्धि होना चाहिए, गलत होगा। तो सी इसका सही होगा। एक शिक्षक को किससे साधन संपन्न होना चाहिए? उसको विद्यार्थी की समस्या को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, <clears throat> अध्यापिका ने ध्यान दिया कि पुष्पा अपने आप किसी एक समस्या का समाधान नहीं कर सकती, फिर भी वह एक वयस्क या साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति में ऐसा करती है। इस मार्गदर्शन को क्या कहते हैं? मतलब वो अप, अपने आप नहीं कर सकती, उसे किसी की सहारे की ज़रूरत होती है। उसको पार्श्वकरण नहीं बोलते, ना ही पूर्व क्रियात्मक चिंतन बोलते, ना ही समीपस्थ विकास का। समीपस्थ विकास का मतलब अपने ही किसी अंग का विकास होना होता है। इसका अर्थ हो जाएगा सहारा देना। पुष्पा अपने आप नहीं कर सकती, वो साथी के मार्गदर्शन की उपस्थिति करती तो वो साथी के द्वारा उसका सहारा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? साथी के द्वारा उसका सहारा हो जाएगा, तो सहारा देना उसका आंसर हो जाएगा। अगला है, समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसमें बच्चों और वयस्क सीखते हैं। किससे सीखते हैं? परिवार से भी सीखते हैं, विद्यालय से भी सीखते हैं, साथियों से भी सीखते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इन सभी। मैं बोल रही हूँ, मैं इसके सात सौ इक्यावन क्वेश्चन कराऊंगी, इसके बाहर एक भी प्रश्न नहीं जाएगा। ये वीडियो भी देखते रहिए। ये मेरी जितनी भी वीडियोस हैं उनकी पीडीएफ हमारे वो ग्रुप में कराती हूँ। ग्रुप में जो टॉपिक देती हूँ मैं डेली पीडीएफ का, अगर वो आपको समझ में नहीं है, वैसे मैं ऑडियो में पीडीएफ के रूप में चित्रों द्वारा, ट्रिक द्वारा अपने ग्रुप में हर टॉपिक को समझा देती हूँ ताकि आपको वो क्लियरली समझ में आ जाए। कोई टॉपिक बहुत कठिन होता है, जैसे कि किसी की परिभाषाएं होती हैं, किसी के सन याद नहीं होते। बहुत सारी लड़कियां क्या है, हाउस वाइफ हैं, घर का काम कर रही हैं, कोई किसी को आ, बहुत मतलब बहुत समय से किसी ने पढ़ाई छोड़ी है तो उनको जनरली याद नहीं होता है, तो हम उसके लिए एक ट्रिक करवाते हैं। ट्रिक द्वारा कोई भी ट्रिक बनवा कर।
याद करवा देते हैं, तो जिससे उनको बहुत जल्दी याद हो जाता है और वो भूलती नहीं है। और बहुत और डेली केवल डेली टेस्ट एक ही चैनल पर होते हैं, वो भी हमारे G K with Akanksha. Daily test वो भी कैसे, टॉपिक वाइज। कल हमारे चैनल पर जो टेस्ट हुआ था, आ, हमारा जो डेली टेस्ट होते हैं उसमें कल सौ प्रश्नों का टेस्ट हुआ था सामुदायिक संगठन मोबिलाइजेशन का। आज हमने जो टेस्ट लिया था वो हमने लिया है नेतृत्व का। हमारे स्टूडेंट का ऑलमोस्ट प्रबंधन कंप्लीट हो गया है और जो लोग नए नए जुड़ते जाते हैं उनको हम रिवीजन कराते रहते हैं, टेस्ट लेते रहते हैं, बार बार एक ही टॉपिक करवाते रहते हैं जब तक उनको पूरा याद नहीं हो जाए। न्यूट्रिशन वाला पार्ट हो, चाहे आईसीएमआर 2024 की रिपोर्ट हो, चाहे अधिनियम, अधिनियम की जो धाराएं हैं हम पूरी डिटेल में धाराएं याद करवाते हैं अपने बच्चों को, और वो भी ट्रिक द्वारा, जिससे उनको वो धाराएं पूरी अच्छे से याद रहती हैं। अगला क्वेश्चन है, गिलफोर्ड ने अभिसारी चिंतन का प्रयोग किसके समान अर्थ में किया है? अभिसारी मतलब बढ़ना, चीज़ों को बढ़ाना, जितना आप चीज़ों को करोगे उतना ज़्यादा आप, जितना बुद्धि का प्रयोग करोगे उतनी बुद्धि बढ़ेगी। तो गिलफोर्ड ने सबसे पहले ये भी याद रखो, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है एक क्वेश्चन कि किसने अभिसारी चिंतन का प्रयोग किया है सृजनात्मकता के लिए, तो गिलफोर्ड ने किया है अभिसारी चिंतन का प्रयोग सृजनात्मकता के लिए। किसने किया है? गिलफोर्ड ने किया है अभिसारी चिंतन का प्रयोग, और किस समान अर्थ में किया है? सृजनात्मकता के लिए किया है। अगला क्वेश्चन है, एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष है तथा उसकी वास्तविक आयु चार वर्ष है, तो उसकी बच्चे की आयु कितनी होगी? मतलब बहुत अच्छी आईक्यू वाला होगा कि उसकी उम्र तो चार वर्ष है लेकिन वो काम कैसे कर रहा है, उसका पाँच वर्ष की जैसे उससे आयु आईक्यू हो गई हो, तो उसकी उसकी बच्चे की आईक्यू क्या हो जाएगी? एक सौ पच्चीस हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत शिक्षार्थी एक दूसरे से डैश में भिन्न होते हैं। व्यक्तिगत शिक्षार्थी मतलब जो अलग-अलग बच्चे होते हैं शिक्षा को ग्रहण कर रहे हैं, वो एक दूसरे से किस में भिन्न होते हैं? वृद्धि और विकास के सिद्धांतों में, विकास के क्रम में नहीं होते, विकास की क्षमता, विकास की दर में एक दूसरे एक अलग-अलग जो मतलब विकास का जो उनका दायरा है विकास होने का वो अलग-अलग होता है प्रत्येक शिक्षार्थी में। शिक्षार्थी मतलब जो शिक्षा को ग्रहण कर रहा हो। कौन सी संस्था सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में सबसे अधिक योगदान देती है? सामाजिक परंपरा की बात कर रही है, टीचर तो परंपराओं का ज्ञान आपको देगा नहीं, आस पड़ोस वाले भी नहीं देंगे, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? परिवार हो जाएगा। परिवार एक ऐसी संस्था है जो सामाजिक परंपराओं के हस्तांतरण में योगदान देती है। अगला है, बाल्यकाल का सबसे सही समय क्या होता है? बाल्यकाल को आप किस रूप में बताएंगे सबसे सही? तो छः से बारह वर्ष का जो क्या हो जाएगा, बाल्यकाल हो जाएगा। और तीन एक से तीन वर्ष की जो समय होता है वो शैशवावस्था होता है। तीन से छः वर्ष को हम पूर्व बाल्यावस्था कहते हैं, और बारह से जो अठारह वर्ष का जो होता है वो किशोरावस्था कहलाती है। किशोरावस्था को तनाव का भी कहा जाता है, तनाव की उम्र भी कहा जाता है। अगला है, असंगठित घर से आने वाला बालक सबसे अधिक कटने का अनुभव कब करेगा?
असंगठित मतलब जहाँ पे परिवार में बहुत लड़ाइयाँ वगैरह होती रहती हैं, एकदम अच्छे से नहीं रहते हैं, जॉइंट फैमिली नहीं होती है, चाचा बाबा में ही लड़ाई है, है ना, चाचा ताऊ में ही लड़ाई, तो वो कैस, कैस सबसे अधिक कब कैसा अनुभव करेगा अधिक कटने का? जब उससे कहा जाए कि वो स्वतंत्र अध्ययन करे, तब उसको ऐसा लगेगा वो कटने का अनुभव करेगा, उसको लगेगा कि मैं कुछ कर ही नहीं पा रहा हूँ और उसको एकदम से अकेला फील होगा। कब होगा? जब वो स्वतंत्र अध्ययन करेगा। अगला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने माना कि उचित वातावरण में बुद्धि लब्धि में वृद्धि होती है? किसने माना कि अगर अच्छा वातावरण देंगे तो जो बुद्धि लब्धि में वृद्धि हो जाएगी? तो ये बोला है स्टीफंस ने। किसने बोला है? स्टीफंस ने बोला। ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसका स्क्रीनशॉट लेके गैलरी में डाल लो, जिससे इसको गैलरी में जब भी देखो तो याद होता जाए। किस वैज्ञानिक ने माना कि उचित वातावरण में बुद्धि लब्धि में वृद्धि होती है? तो ये स्टीफंस ने माना है। किसने माना है? स्टीफंस ने माना है कि अगर अच्छा वातावरण होगा तो बुद्धि लब्धि में भी वृद्धि हो जाएगी। अगला है, एक बालक जिसकी बुद्धि लब्धि 105 है उसे किस रूप में वर्गीकृत किया जाएगा? 105 बुद्धि वाला सामान्य बुद्धि होती है, मंद बुद्धि 75 से कम हो जाएगी, सामान्य से अधिक बुद्धि 125 हो जाएगी, है ना, 120 से 25 भी श्रेष्ठ बुद्धि हो जाएगी। 105 बुद्धि लब्धि है तो उसे सामान्य बुद्धि कहा जाएगा। आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन दे रही हूँ कि बुद्धि लब्धि की परिभाषा किसने दी थी? बुद्धि लब्धि की जो डेफिनेशन है या बुद्धि लब्धि की जो परिभाषा है किसने दी थी, ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। कमेंट बॉक्स में आपको हमारे इंस्टाग्राम की लिंक भी मिल जाएगी, वहाँ पे आपको पूरा का पूरा डाटा मिल जाएगा इंस्टाग्राम का, इंस्टाग्राम के जितना चित्र वगैरह हैं और आंगनबाड़ी में जो पोस्टर है वो सारा मिल जाएगा। तो इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, मैंने आपको लिंक बताई है, akanksha 1957 ये मेरे इंस्टाग्राम आईडी है। साथ में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक भी आपको मिल जाएगी, वहाँ एमसीक्यू मिलेंगे, और व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी। एक बालक जिसकी बुद्धि लब्धि 105 है उसे क्या बोलेंगे? सामान्य बुद्धि बालक बोलेंगे। अगला है, बुद्धि क्या होती है? तो बुद्धि सामर्थ्यों का एक समुच्चय होती है, मतलब एक शक्ति का एक समूह होता है। सामर्थ्य मतलब होता है शक्ति, और समुच्चय को समूह या ग्रुप भी बोला जाता है। तो बुद्धि क्या होती है? बुद्धि सामर्थ्यों का एक समुच्चय होती है। बुद्धि क्या होती है? बुद्धि सामर्थ्यों का एक समुच्चय बुद्धि को बोला जाता है। अगला है, एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। कौन सा सिद्धांत इस उद्देश्य से संबंधित है? तो ना तो शिक्षा समाज, शिक्षा समाज शास्त्र में तो समाज की शिक्षा आ जाएगी, सामाजिक दर्शन में तो समाज का आईना, मतलब समाज से आप क्या सीख रहे हैं, मीडिया मनोविज्ञान में मीडिया के बारे में तथ्य जाएंगे। लेकिन यहाँ पे बात हो रही है एक शिक्षक को अपने विद्यार्थियों की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। ये शिक्षा मनोविज्ञान है, मतलब आप किस तरह से शिक्षा बच्चे को मनोवैज्ञानिक रूप से या, या साइकोलॉजिकल रूप से प्रदान कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा इसका? शिक्षा मनोविज्ञान आंसर हो जाएगा। अगला है सोलह पी एफ का मापन।
सोलह में पी एफ का मापन किसने किया? देखो ये कि ये सोलह सोलह तथ्यों का एक व्यक्तित्व परीक्षण होता है, व्यक्तित्व परीक्षण होता है। सोलह प्रश्नों का ये एक व्यक्तित्व का परीक्षण किया जाता है, याद रखना है। किसका किया जाता है ये? सोलह सोलह व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली इसको बोला जाता है। और एक स्व रिपोर्ट टेस्ट है, इसको पर्सनैलिटी टेस्ट भी बोलते हैं। और एक स्व रिपोर्ट टेस्ट में व्यक्ति का सोलह प्रश्न उससे पूछे जाते हैं और उसके बाद उसका टेस्ट लिया जाता है। तीस से पचास मिनट में ये पूरा होता है। और इसमें जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट के टेस्ट होते हैं इसमें लगभग एक सौ पचासी प्रश्न पूछे जाते हैं। यदि सात से उच्च अंक होता है है ना, तो वो अच्छा कहलाता है। और सात से अगर कम हो नंबर होते हैं, मतलब चार से कम स्कोर को बहुत कम माना जाना जाता है और सात से ऊपर को अच्छा माना जाता है। और चार से कम होगा स्कोर तो कम माना जाएगा और सात से ज़्यादा होगा तो अच्छा माना जाएगा। मतलब ये आपको याद रखना है, चार से कम है तो वो बुरा माना जाएगा इस स्कोर में सोलह पी एफ पद्धति में, और सात से अधिक है तो अच्छा माना जाएगा। इसके बाद जो सोलह पी एफ पद्धति है वो क्यों की जाती है, मैंने बताया पर्सनैलिटी टेस्ट होता है ये, इसको सोलह पी एफ प्रश्नावली या सोलह सोलह व्यक्तित्व कारक प्रश्नावली कहते हैं। इसको बोलते हैं अपन पर्सनल फैक्टर, मतलब व्यक्तित्व का पर्सन फैक्टर, मतलब व्यक्तित्व का परीक्षण होता है और स्व रिपोर्ट टेस्ट होता है। इसको उन्नीस सौ उनचास में विकसित किया था। कब किया था? उन्नीस सौ उनचास। किसने विकसित किया था? सो कैटल ने विकसित किया था। किसने विकसित किया था? कैटल ने विकसित किया था। और ये किसके मापन के लिए किया जाता है? व्यक्तित्व के मापन के लिए किया जाता है। किसने इसको किया था? कैटल ने किया था। मैंने इसको आ, मैंने इसको जब मैं बाल विकास अपने ग्रुप में पढ़ा रही थी तो मैंने इसको ट्रिक द्वारा याद करवाया था। ट्रिक बता देती हूँ आपको। सोलह पी एफ पद्धति किस कौन ने, किसका सिद्धांत है? ये कैटल का है। कैटल से याद रख लो केटली, कैटल से याद रख लो केटली। और ये केटली कितने की है? केटली सोलह रुपए की है। केटली कितने की है? सोलह रुपए की। तब कभी भी आप कैटल और सोलह पी एफ नहीं भूलोगे। तो सोलह पी एफ क्या है? एक व्यक्तित्व कारक परीक्षण है। इसको कैटल ने दिया था। कब दिया था? उन्नीस सौ उनचास में दिया था। ये सोलह प्रश्नावलियों का एक फैक्टर होता है जिससे कि स्वमापन, स्वकारक मापन, मतलब व्यक्तित्व का स्वमापन किया जाता है। चार से कम स्कोर बहुत गंदा होता है और सात से ज़्यादा अच्छा स्कोर माना जाता है। तो ये आपको याद रखना है। ये इस प्रकार से ट्रिक से हम ग्रुप में याद करवाते हैं, इसलिए मैंने आपको बताया। प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए आप किसे बेहतर मानते हैं? वीडियो अनुरूपण को, प्रदर्शन को, स्वयं के द्वारा किए गए अनुभव को, यह सभी। तो प्राथमिक विद्यालयों का बालक जितना स्वयं के द्वारा अनुभव करेगा उतना ही अच्छा रहेगा। तो प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए आप किसे बेहतर मानेंगे? स्वयं के द्वारा किए गए अनुभव को आप बेहतर मानेंगे। अगला है, निम्न में कौन सा सीखने का क्षेत्र है? व्यावसायिक, अनुभाविक, भावात्मक या आध्यात्मिक। तो जो आनुभविक है वो सीखने का क्षेत्र होता है। कौन सा? आनुभविक जो होता है वो सीख मतलब अनुभव के द्वारा, अनुभव के द्वारा सीखना, ये एक सीखने का क्षेत्र होता है। अनुभव, अनुभविक मतलब अनुभव से सीखना। एक क्रिकेट खिलाड़ी अपने गेंदबाजी के कौशल को विकसित कर लेता है, पर वह उसके बल्लेबाजी के कौशल को प्रभावित नहीं कर सक करता। मतलब वो बल्लेबाजी तो अच्छी कर ही लेता है, जैसे कि एम एस धोनी है, और वो साथ साथ में धीरे धीरे वो अपने गेंदबाजी के कौशल को भी कर लेता है, लेकिन गेंदबाजी के कौशल के कारण उसका जो बैटिंग वाला है वो वो ऐसा नहीं होता कि उसका बैटिंग में वो पिछड़ जाए। जैसे कि धोनी विकेट कीपिंग भी करते हैं, करते थे सॉरी, अब वो बैटिंग वो बैटिंग भी करते थे, तो ये नहीं है उसके विकेट कीपिंग के कारण उसका जो बैटिंग वाला पोर्शन है वो उनका धुंधला हो जाए, वो या वो उसके कौशल को प्रभावित कर सके। तो इस प्रकार का प्रशिक्षण क्या कहलाता है? इसका प्रशिक्षण शून्य प्रशिक्षण अंतरण कहलाता है। मतलब आप कोई और प्रशिक्षण सीखते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि जो आपको पहले से सीखा हुआ प्रशिक्षण हो वो कहीं चला जाए, तो इसको क्या बोलेंगे? शून्य प्रशिक्षण अंतरण बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के बारे में आ, किस कथन से वाइगोत्स्की सहमत थे? वाइगोत्स्की क्या बोलते थे? वाइगोत्स्की हमेशा सामाजिक अंतःक्रिया को महत्व देते थे। किसको देते थे? वाइगोत्स्की सामाजिक अंतःक्रिया को हमेशा महत्व देते थे। और वाइगोत्स्की का मानना था कि बच्चे जो होते हैं हमेशा दूसरों के द्वारा ही सीखते हैं, अपने जो हम उम्र के लोग हों, वयस्कों हों, उनके साथ अंतःक्रिया के माध्यम से सीखते हैं, ऐसा वाइगोत्स्की बोलते थे। तो पहला ही इसका ऑप्शन सही है। दूसरा है आकर्षक पुरस्कार, इसके बारे में वाइगोत्स्की बात नहीं कर सकते करते। बच्चों के चिंतन को तब समझा जा सकता है जब प्रयोगशाला में पशुओं पर प्रभाव हो, तो भी ये भी वाइगोत्स्की बात नहीं करते। बच्चे जन्म से शैतान होते हैं, उन्हें दंड देकर नियंत्रित करते हैं, ऐसा तो किसी ने भी नहीं कहा। तो इसका पहला आंसर हो जाएगा बच्चे समवयस्कों और वयस्कों के साथ सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा सीखते हैं। अगला है एनसीएफ 2000, जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति आई थी 2005 की, उसके अनुसार गलतियां इस कारण महत्वपूर्ण होती हैं। इन्होंने क्यों बताया कि गलतियां किस कारण से महत्वपूर्ण होती हैं? यह कक्षा से कुछ बच्चों को हटाने के लिए आधा स्थान उपलब्ध कराती हैं, गलत हो जाएगा ये। ये अध्यापक को बच्चों को डांटने के लिए एक तरीका उपलब्ध कराती हैं, ये भी गलत हो जाएगा। गलतियां इसलिए यहाँ बोल रहे हैं कि गलतियां क्यों महत्वपूर्ण हैं, ये बच्चे के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती हैं ताकि वो समाधानों को पहचानने में सहायता करें, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि क्या होता है, गलती अगर कोई करेगा तो गलती के द्वारा ही बच्चा सब समझेगा कि हमने कहाँ गलती करी है, हम इसका समाधान कैसे कर सकते हैं। तो तीसरा इसका उत्तर हो जाएगा।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विशिष्ट अधिगम विकलांगता का उदाहरण है? मानसिक मंदता, dyslexia, attention deficit hyper disorder या ऑटिज्म। तो विशिष्ट अधिगम जो विक मतलब आप किसी चीज़ को सीख नहीं पा रहे हैं, पठन क्रिया का जो पठन क्रिया में जो समस्या होती है उसको हम डिसलेक्सिया बोलते हैं। ऑटिज्म मतलब तो मंगोल बालक हो जाते हैं। अटेंशन डेफिसिट मतलब किसी एक चीज़ के बारे में नहीं, सो पठन विकार को हम बोलते हैं डिसलेक्सिया, जो कि एक अधिगम विकार है, मतलब किसी चीज़ को आप किस कारण से नहीं सीख पा रहे हैं उसका एक विकार है। अगला है, किसके द्वारा निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है? तो शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने। कब? शिक्षक के शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत प्रयास, जो शिक्षार्थी है, जो शिक्षा को ग्रहण कर रहा है, उनके व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करके हम ज़्यादा से ज़्यादा निपुण, क्या वो सिखाना चाह रहे हैं उस पर ज्ञान, उस पर हम ध्यान केंद्रित करके निपुणता को सीख सकते हैं। विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए कौन सा तरीका महत्वपूर्ण है? सबसे ज़्यादा अध्यापक की भूमिका और विद्यालयी वातावरण, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि अध्यापक कैसा है और उसका वातावरण कैसा है, ये अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने बहुत ज़्यादा आवश्यक है। अगला है, कौन सी पूर्व बालक दल पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? देखो, प्रश्न करता है ये बिल्कुल सही है, अनुकरण भी करता है ये भी सही है, ये बच्चे पूर्व बाल्यावस्था में दलीय समूह में रहते हैं ये भी सही है। पूर्व बाल्यावस्था की कौन सी विशेषता नहीं है? ऐसा नहीं होता कि वो पूरे टाइम खेलता रहे, ये इसमें ऐसा नहीं बताया है। बाकी ये तीनों अवस्था जो होती हैं पूर्व बाल्यावस्था की होती हैं। शिक्षक का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या होता है? <clears throat> आजीविका कमाना बिल्कुल नहीं, पढ़ना लिखना सीखना ये भी नहीं, बौद्धिक विकास ये बच्चे का सर्वांगीण विकास ही शिक्षक का महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है। अगला है, सामाजिक आर्थिक मुद्दों से जूझ रहे बच्चों को जिनकी प्रतिभा प्रभावित हो सकती है कौन सा मॉडल सहायता कर सकता है? जो सामाजिक आर्थिक मुद्दों से जूझ रहे हैं, स्व अधिगम मॉडल। स्वयं अधिगम मतलब खुद के कार्यों द्वारा सीखना। सो ऐसे लोग जो बाहर से शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकते, बुक्स नहीं ले सकते, अच्छे अच्छे स्कूलों में नहीं पढ़ सकते, बहुत ज़्यादा पैसे को इन्वेस्ट नहीं कर सकते, सामाजिक कोई परेशानियाँ हैं, तो वो क्या कर सकते हैं, स्व अधिगम मॉडल मतलब खुद के द्वारा ही सीख सकते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से देखिए ये एक पेज है, इस तरह से हम अपने ग्रुप में तैयारी कराते हैं इसे ईजी लैंग्वेज में। ये मास्लो का पिरामिड है, इस प्रकार से पिरामिड बनाकर इस प्रकार का मैं बोल रही थी आपको इंस्टाग्राम पे चार्ट दिया जाता है, इस प्रकार से चार्ट दिया जाता है। ये जैसे कि आईसीएमआर की रिपोर्ट है, इस तरह से इजी लैंग्वेज में तैयार कराई जाती है। हमारे नोट्स के साथ जो प्रैक्टिस सेट मिलता है वो इस प्रकार से मिलता है और ये सेवन बुकलेट मिलती हैं जो आपके घर पे पहुंचती हैं। तो या तो आप इस तरह से बुक्स मंगवा सकते हैं या आप इस तरह से ऑनलाइन तैयारी करना चाहते हैं चार्ट द्वारा। ये इजी लैंग्वेज के फैक्ट हम हैंड रिटन बनाकर चित्रों द्वारा डायग्राम द्वारा तैयारी करवाते हैं। तो जैसे भी आप जुड़ना चाहते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन जुड़ सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, बाल विकास परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र क्या है? मतलब बाल विकास की परिभाषा के लिए क्या मेन अध्ययन किया जाता है? मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन बिल्कुल नहीं, बाल विकास में मानव के क्यों आ जाएंगे? जीवन अवधि के दौरान, देखो बालक की बात कर रहे हैं तो पूरे जीवन की बात तो होगी ही नहीं। बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना ये भी नहीं होगी। बाल विकास है तो बच्चे की ही बात करेंगे, वयस्क की क्यों करेंगे? चौथा है, किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी। ये बिल्कुल सही है कि बच्चे का संज्ञानात्मक विकास किस तरह होता है, सामाजिक कैसे हो रहा है, वो दूसरे के बच्चों के साथ के कंपैरिजन में कैसे काम कर रहा है, ये इसका किस प्रकार से विकास हो रहा है, ये हम बाल विकास में करते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से डैश के अतिरिक्त सभी वातावरणीय कारक विकास को आकार देते हैं। पोषण बिल्कुल देता है, संस्कृति भी देता है, शिक्षा की गुणवत्ता भी देती है। शारीरिक गठन वातावरणीय कारक नहीं है जो कि विकास को आकार देगा, शारीरिक गठन तो घर से होता है। अगला है, उपनयन संस्कार जो दिया जाता था वो किस काल में दिया जाता था? उपनयन संस्कार जो दिया जाता था वैदिक काल में दिया जाता था। बच्चे को पढ़ाई के लिए घर से बाहर भेजना, ये इसको उपनयन संस्कार बोला जाता था। और ये वैदिक काल में, जैसे कि आपने रामायण देखी होगी, महाभारत देखी होगी, तो जो भगवान होते थे वो ग्रह शिक्षा ग्रहण करने छोटे में ही चले जाते थे, फिर बहुत समय बाद शिक्षा ग्रहण करके आते थे, वो उपनयन संस्कार होता है। पचासवां क्वेश्चन है, गतिक कौशकों में अधिगम निर्योग्यता क्या कहलाती है? अब आप कोई काम गतिक रूप से नहीं कर पा रहे हैं, गति नहीं हो पा रही है, तो वो क्या कहलाएगा? उसको डिस्प्रेक्सिया बोलते हैं। क्या बोलेंगे? डिस्प्रेक्सिया। गणितीय संबंधी क्रिया को डिस्कैलकुलिया बोलते हैं। पठन संबंधित विकार को क्या बोलते हैं? डिसलेक्सिया बोलते हैं। और एक सेकेंड, और अगला है डिस्फेजिया। ये पढ़ने, ये सारे पठन संबंधित विकार होते हैं, गणित के, पढ़ने के, लिखने के। और गतिक कौशल मतलब गति करने में जो कौशल से संबंधित जो निर्योग्यता होती है उसको हम डिस्प्रेक्सिया बोलते हैं। याद रखना, गतिक कौशल संबंधित जो निर्योग्यता होती है उसको क्या बोला जाता है? तो उसको बोला जाता है डिस्प्रेक्सिया। क्या बोला जाता है? डिस्प्रेक्सिया बोला जाता है। ये आपको याद रखना है, ये इम्पोर्टेंट है। और ये जो डिस्फेजिया होता है ये एक भाषा की भाषा का डिसऑर्डर होता है। डिस्फेजिया क्या होता है? एक भाषा का डिसऑर्डर होता है। इसको लैंग्वेज डिसऑर्डर, जिसमें आप भाषा को सीखने में परेशानी फील करते हैं। और गतिक कौशल वाला क्या हो जाता है? डिस्प्रेक्सिया हो जाता है। पढ़, पढ़ने वाला विकार क्या हो जाता है? डिसलेक्सिया हो जाता है। गणितीय संबंधी वाला डिस्कैलकुलिया हो जाता है, जिसमें आप कैलकुलेशन नहीं कर पाते हैं।
लास्ट क्वेश्चन है, कौन सा कौशल संवेगात्मक बुद्धि से संबंधित है? जिसमें आप संवेग का उपयोग करते हैं, संवेगात्मक बुद्धि का उपयोग करते हैं। याद करना बिल्कुल नहीं होगा, गतिक प्रकरण भी नहीं होगा, विचार नहीं होगा। किसी के प्रति आप सहानुभूति दिखा रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, आपकी संवेगात्मक बुद्धि का उदाहरण हो जाएगा। यदि आप किसी के प्रति क्या दिखा रहे हैं, किसी के प्रति आप यदि सहानुभूति दिखा रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, वो संवेगात्मक आपका बुद्धि हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो। टोटल मैंने आज आपको फिफ्टी वन क्वेश्चन कराए हैं। इसके आगे के पार्ट में नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Okay friends, thank you.